Hello everyone, welcome to my channel. इसमें आपको चाहिए कैंची, धागे, पेन और इंच टेप। फिर आपको फुल पेज चाहिए। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है। आप एक इंच बड़ा ही, आगे वाले हमेशा एक इंच बड़ा ही रहेगा और ये फोल्ड चार बार करेंगे। जैसे कि न्यूज़पेपर मिलता है वैसे आमतौर पे तो कंधे हम पाँच इंच की कटिंग करते हैं, क्योंकि हमें इसमें बाजू नहीं लगाना है और हमें पूरा बंद गला बनाना है, तो हम सात इंच लेंगे और यहाँ से तीन इंच गला लेंगे नीचे के। यहाँ से तीन इंच लेंगे और यहाँ से हमारा ढाई इंच है, ये चीज़ हमारा तीन इंच है। और यहाँ पे हमें लेना है एक इंच, यहाँ पे बिल्कुल ऐसे ही लगा लेना है। ये सारी चीज़ें हमने आपको कई बारी बताई है, तो ये ध्यान रखें आप लोग। और ये हो गया साढ़े पाँच इंच, यहाँ से यहाँ तक साढ़े पाँच इंच ही है और यहाँ पे इस तरीके से लगा लेना है, ठीक है। आप अगर किसी की फिटिंग ले रहे हो तो फिटिंग से डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा कपड़े आपको लेने हैं और ब्लाउज पीस जितना आता है उतना में ही हमारा ब्लाउज अच्छे से बन जाता है। ये आप बहुत कमेंट आया था कि आप बताया करें, तो ब्लाउज पीस उतने में बन जाता है। बाकी चीज़ हम जैसे आपको बता रहे हैं ऐसे ही लगाना है। और हम कटिंग कर लेंगे इसकी। देखिए एक इंच ही कटिंग करेंगे पहले, तीन इंच आप कटिंग करेंगे तो बिगड़ जाएगा। फिर उसके बाद बाजू बाजू कटिंग करने के बाद कंधे को कटिंग करना है। दोनों कंधे को कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम इसे खोल करके पीछे वाले को अलग कर लेंगे, पीछे के अलग। अब हम फिर से फोल्ड करेंगे। अब इसकी हम कटिंग करेंगे जो कि तीन इंच है। पीछे वाला हमें हाफ एक इंच ही चाहिए कटिंग, क्योंकि हाफ इंच सिलाई में जाएगा और हाफ इंच आपके नेक के लिए जाएगा, ठीक है। तो ये है हमारा चार इंच, यहाँ से चार इंच आपको लगाना है। यहाँ से सीधी लाइन खींच लें, चार इंच नीचे ही और चार इंच इस साइड भी। अब यहाँ हो गया चार इंच। अब नीचे की ओर हमें चाहिए छः इंच। जितना आप इसकी फिटिंग लगाते हो इससे दो इंच ये अधिक ही रहेगा। फिर आप देख लो कि ये बीच का कहाँ आ रहा है, इससे आप इस तरीके से लगा सकते हो। एक इंच आप ऊपर नीचे भी ये डॉट बना सकते हो और फिटिंग आपको इस तरीके से लगानी है। आप देखिए बिल्कुल सेम प्रोसेस आपका फिगर जैसे फिगर को ये दर्शाता है, ये शेप आपका होना चाहिए। फिर इसकी हम कटिंग कर लेंगे।
सिलाई सिलाई करने के बाद ये बहुत ही अच्छे उभर करके आता है। आजकल के ब्लाउज ऐसे ही आ रहे हैं, सो मैं यही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग कैसे आसानी से सिल सकते हो। और इसकी कटिंग भी बहुत ही इजी है। ये हो गया हमारा आगे का। अब हमें पीछे चैन लगाना है। अगर हम सिल रहे हैं कपड़े पे तो हम चैन ही लगाएंगे। बटन वाला भी हम बताएंगे कि आप बटन कैसे लगा सकते हो। और ये हो गया हमारे पीछे का दोनों साइड का। अब बीचों बीच हमें निशान लगाना है। कंधे के बीचों बीच हम निशान लगाएंगे और उसी के सेंटर में यहाँ से सेंटर में करते हुए नीचे आकर के फिर यहाँ पर पाँच इंच लगाएंगे। पाँच इंच आप पीछे की फिटिंग लगाएंगे तो बहुत ही प्यारा आपका लुक आता है पीछे से। पाँच इंच ही आप लगाएं और यहाँ से फिर हल्का सा इस तरीके से हम बना लेते हैं, क्योंकि हम सिखा रहे हैं और सिखाने में ऐसे करके सिखाया जाता है ताकि आप लोगों को आसानी हो। फिर इस तरीके से फोल्ड करेंगे और ये जो दोबारा वाला ये आ रहा है इस पे हम बनाएंगे सिलाई, क्योंकि सिलाई सीखते वक्त हर चीज़ छोटी से छोटी चीज़ बहुत ही बड़ी लगती है अगर वो ना आए तो। ये चीज़ आप ध्यान रखें। और कोई भी चीज़ अगर आप कर रहे हो तो प्लीज़ मन से करो और पूरा वीडियो देखो। कोई भी वीडियो देख रहे हो तो अधूरा ज्ञान किसी काम का नहीं होता, तो कोई भी वीडियो देखे तो पूरा देखें, क्योंकि पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। देख सकते हो पीछे का फिगर कितना अच्छा लग रहा है। ये हमारा पीछे का डॉट है और ये हमारे सीने के तरफ का है। तो दोनों साइड को हमने बना लिया। अब हमें इसे फोल्ड करना है। फोल्डिंग बिल्कुल थोड़ा सा ही करेंगे क्योंकि कपड़े पेपर है तो हम नहीं करेंगे फिर भी चल जाएगा, लेकिन कपड़े में आप इस तरीके से फोल्डिंग करके ही चैन लगाएं। और देख सकते हो आप ये पूरा सीधे हम सिल लेंगे। सिलाई का प्रोसेस आप देख सकते हो, दोनों को सेम सिलना है ऐसे करके। अब हम आते हैं आगे वाले पे। आगे वाले को बिल्कुल हम इस तरीके से रखेंगे और नीचे से सिलना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल गोल सा बनता जाएगा, आप देख सकते हो इस तरीके से। ये वाली डिज़ाइन हमने एक वीडियो में और बताई है, उसके अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं और अच्छे कमेंट भी आ रहे हैं कि बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप लोगों को भी कैसा लगा ये भी हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि मेरी सारी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो जल्दी से देख पाएँ। तो सेम प्रोसेस वही है, सिलाई एक साइड की जैसे हमने की बिल्कुल वैसे ही हमें दूसरी साइड भी करना है।
और दोनों सिलने के बाद हमें कंधे को जॉइंट कर लेना है। इसमें हम बाजू नहीं लगाएंगे क्योंकि प्रेजेंट में ये डिज़ाइन बहुत ही ट्रेंडिंग में है, बहुत ही प्यारे लुक आते हैं। इसे साड़ी पे पहनने के बाद भी और प्यारे से लुक आते हैं। सो बाजू आप ना लगाएं तो भी बहुत ही प्यारा लगेगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हम दोनों कंधे को सिल लेंगे ये चीज़। दोनों कंधे सिलने के बाद आप देख सकते हो कि नेक हमारा कैसा उभर कर आ रहा है। ये हो गया हमारे नेक। अब हमें क्या करना है कि साइड का कच्ची सिलाई हम बनाते हैं इस पे, इसको हम कच्ची सिलाई कहते हैं। हल्के से आप कच्ची सिलाई बना लो और इसके बाद हम फोल्ड करेंगे। कच्ची सिलाई बनाने के बाद फोल्ड करने से क्या होता है कि ये हमारा बराबर फोल्ड हो जाता है और प्यारा भी लगता है। ब्लाउज में हमेशा नीचे से ये तुरपई वाला प्रोसेस बहुत ही प्यारा लगता है किसी भी ब्लाउज में, या आप अस्तर को पलट करके ही बनाना चाहते हो तो भी कोई बात नहीं है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या कर सकते हो। देन इस वीडियो को आप जितनी ही बारीक से देखेंगे उतनी ही अच्छे से समझ में आएगा आपको। यहाँ पे फिटिंग लगाना है आपको तो थोड़ा सा इस तरीके से तिरछा में ही जाएगा, क्योंकि अगर आपका कमर चौदह है और सीना आपका सत्रह है तो आप इस तरीके से ही लगाएं, क्योंकि बिल्कुल सीधा ना लगाएं। कमर का और सीने का शेप आपको पता ही है कि हैवी होता है सीना और कमर पतला, तो आप हमेशा ऐसे ही लगाएं निशान और उस पर सिलाई बनाएं। कपड़ा हो या फिर पेपर हो, सेम हम सिलाई सिखाते हैं, सेम टू सेम ऐसे ही आपको पेपर पे भी और कपड़े पे भी सिलना है। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं हमें कि आपको क्या नहीं आ रहा है और हम ज़रूर से ज़रूर बताने की कोशिश करेंगे। तो आप देख सकते हो कि कितना प्यारा सिल गया है। ये चैन का प्रोसेस है, ये आगे का है, ये हमारा देख सकते हो। अब हमें बनाना है कॉलर। कॉलर को बनाने के लिए आपको फुल पेज चाहिए इस तरीके से। आप हाफ इंच में करके बना सकते हो। तो हम पहले नाप लेंगे गले को कि कितना हमारा गला है, उस हिसाब से ही हम कटिंग करेंगे। नौ, ये हो गया दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये पंद्रह। देख सकते हो आप पंद्रह तक आ गया। वैसे ही हमें सिक्स इंच, छः इंच तक हमें जाना है। छः इंच के बाद पाँच इंच थोड़ा सा हमें गोल में देना है इस तरीके से।
पाँच इंच तक। अब यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन खींच देंगे क्योंकि आगे का नेक हमें थोड़ा सा डीप गोल में ही चाहिए। तो यहाँ से इस तरीके से मोड़ लेंगे। दूसरे साइड भी इसी तरीके से हम मोड़ लेंगे। अगर आपका गोल नहीं हो रहा है तो बहुत सारे प्लेट आपके पास होंगे, प्लेट को रख करके वहाँ पे आप नाप लें और नापने के बाद फिर आप गोल बना सकते हो। ये देख सकते हो यहाँ तक हमारा आया चौदह, तो हम एक इंच ये बढ़ा लेंगे। बढ़ाने के बाद फिर हमें इस तरीके से बनाना है। ये तो हमारी सिलाई का प्रोसेस था और ये है हमारा ऊपर का प्रोसेस। ये हो गया गोल। इसकी कटिंग हमने कर लेनी है। इसकी कटिंग आप कर लें, हल्का सा कपड़ा छोड़ करके ही, पेपर को या कपड़े को छोड़ करके ही हमें कटिंग करना है, क्योंकि हमें सिलाई में हाफ इंच कपड़ा चाहिए होता है। कभी भी आप कपड़े की कटिंग करें तो एक से डेढ़ इंच, अगर आप फिटिंग के लिए काट रहे हो तो डेढ़ इंच छोड़ें, या अगर आप सिलाई के लिए कटिंग कर रहे हो तो एक इंच हाफ इंच ज़रूर छोड़ें। फिर उसके बाद आपको बिल्कुल जिस तरीके से हमने निशान लगाया है वैसे ही आपको सिल लेना है, सेम करके। सिलने के बाद फिर आपको इसको पलट लेना है। सिलाई कंप्लीट होने के बाद कंप्लीट हो गई है सिलाई। एक ही साइड का सिलेंगे, दूसरी साइड का हम नहीं सिलेंगे। फिर इसे हम सीधा कर लेंगे मोड़ करके। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आपको पता होगा, नहीं पता होगा और कि पेपर को मोड़ करके ही सीधा किया जाता है। और अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हो तो आप इस चीज़ से जागरूक, मतलब आप लोग जानते होंगे कि मतलब हाँ ऐसा होता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और पेपर वाली वीडियो को आप लोग देखने में पसंद कर रहे हो, कपड़े वाले में नहीं, तो बाबू कपड़े वाले कपड़े वाले वीडियो भी देखो, क्योंकि पेपर के कपड़े तो कोई पहनता नहीं है। पेपर वाले में रुचि है और कपड़े वाले में रुचि नहीं है। और कपड़े वाले को भी सिलें फिर ही आपको आएगा सिलाई। सिर्फ पेपर की सिलाई से आप नहीं सिल पाते हो। और प्लीज़ ध्यान से आप लोग देख करके सिलें। अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो हमें बताएं। देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं। Please like share and subscribe my video. And अगले वीडियो में बहुत ही प्यारी सी वीडियो हम बनाएंगे। सो प्लीज़ आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला, उसके लिए thank you so much. So please subscribe my channel, like and comment and sharing for video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends, bye viewers.